तो जातियों की जनगणना होने मात्र से लोगों की जिंदगी तो सुधरेगी नहीं। पूरे बिहार की गणना हुई पड़ी है कि तेरह करोड़ लोग बिहार के जो लोग हैं वो देश के सबसे गरीब और पिछड़े। ये तो सरकार आपको उलझा रही है कि आप लग जाइए, आधे लोग लग जाए जनगणना के पक्ष में, आधे लोग लग जाए जनगणना के विरोध में।
Jan Suraaj पदयात्रा की सूत्रधार Prashant Kishor ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव पर दलितों और मुसलमानों की उपेक्षा करने को लेकर जोरदार हमला बोला। Prashant Kishor ने जनता को समझाते हुए कहा कि बिहार के तेरह करोड़ लोग जनगणना के मुताबिक सबसे गरीब और पिछड़े हैं। ये जानकारी सरकार के पास है, इसे क्यों नहीं सुधारते? दलितों की जनगणना आज़ादी के बाद से ही हो रही है, तो उसकी दशा आप क्यों नहीं सुधार रहे हैं? उनके लिए आपने क्या किया? मुसलमानों की जनगणना की हुई है, उनकी हालत सुधर क्यों नहीं रही है? बिहार में आज दलितों के बाद मुसलमानों की हालत सबसे खराब है, पर कोई इस पर बात नहीं कर रहा है। जनगणना कराने और इसके विरोध करने वाले लोगों से मैं अपील करता हूं कि समाज में कोई वर्ग सही मायने में पीछे छूट गया है और उसकी संख्या ज्यादा है और सरकार सर्वे करवा रही है तो करवाने दीजिए।
तो जातियों की जनगणना होने मात्र से लोगों की जिंदगी तो सुधरेगी नहीं। पूरे बिहार की गणना हुई पड़ी है कि तेरह करोड़ लोग बिहार के जो लोग हैं वो देश के सबसे गरीब और पिछड़े हैं। ये तो जानकारी आपके पास है, इसको काहे नहीं सुधार रहे? दलितों की जनगणना तो आप आजादी के बाद से कर रहे हैं, उनकी दशा आप क्यों नहीं सुधार रहे? उसके लिए आपने क्या किया? मुसलमानों की जनगणना करी हुई है, दलितों के बाद बिहार में सबसे ज्यादा गरीबी और फटेहाली से मुसलमान भाई जूझ रहे हैं, उनके लिए आपने क्या किया? आप किसी गांव में चले जाइए, जो दलित टोले हैं, जो मुसलमानों के इलाके हैं, वहां आपको आंख से दिखता है कि कितनी ज्यादा गरीबी, बदहाली, फटेहाली है। तो ये जनगणना कराने और जो जनगणना के विरोध में जो लोग हैं, मैं उनको सुझाव दूंगा कि आप विरोध मत कीजिए। क्यों विरोध कर रहे हैं भाई? समाज में कोई वर्ग अगर सही मायनों में पीछे छूटा हुआ है, उसकी संख्या ज्यादा है और उसकी गणना हो रही है, सरकार सर्वे करा रही है तो कराने दीजिए। ये तो सरकार आपको उलझा रही है कि आप लग जाइए, आधे लोग लग जाए जनगणना के पक्ष में, आधे लोग लग जाए जनगणना के विरोध में, कोई इस इसकी चर्चा ही ना करे कि बिहार में पढ़ाई हो रहा है कि नहीं, कि रोजगार हो रहा है कि नहीं। सब जाति में फिर आग लगा के अपना एक बार रोटी सेक के एक बार फिर मुख्यमंत्री बन जाए।
बता दें कि Prashant Kishor दो सौ छियासठ दिनों से बिहार में पदयात्रा कर रहे हैं। बीते शुक्रवार को वो समस्तीपुर के कसौर गांव में थे। यहां से वो हाई स्कूल किशनपुर किशनपुरा तक गए। वो कसौर, मोगलानी, चक चंडोली, गोही, रहुआ, मनियारपुर, धनहार, माधोपुर, छोटी गोही, रामपुर, विष्णुपुर व अन्य गांव में गए। रात्रि विश्राम रामपुर, रामपुर विष्णुपुर पंचायत के हाई स्कूल किशनपुर में किया। अभी वो वारिसनगर प्रखंड में है। इस दौरान वो दस किलोमीटर की पदयात्रा कर ग्यारह गांव में गए। Prashant Kishor पैदल चलकर लोगों को वोट की ताकत का एहसास दिला रहे हैं। बीते दिनों में Prashant Kishor पच्चीस सौ किलोमीटर से अधिक पदयात्रा कर चुके हैं। समस्तीपुर से राज किशोर की रिपोर्ट।